तो आज हम बनाएंगे चार से पांच साल की बच्ची के लिए पहुत ही प्यूटिफुल सा ट्रेस तो इसको हमने ट्राइंगे एलाइन में कट करेंगे उसका घेरा नीचे का चेंज उपर से लेने के बाद नीचे आंट हिंच का मेज़ेमेंट किया है कमर के लिए क्योंकि हमे करेंगे इसलिए उपर से हम ने जो है वह छे इंच की लंबाई रखा है फ्रंट में जो की लेस के साथ वह अच्छा हो जाएगा इसका लेंद तो वह भी हमने कट कर लिया है और उसे कमर पे चुन देंगे ये फ्रंट के लिए अस्तर भी कट कर लिया है और तीन कपड़ पे चुन देने के बाद हमने लेस के लिए मैजिमेंट के लिए दो लेस लगाएंगे हम एक दो इंच पर और एक नीचे एच पर हर तरफ हम बिडिंग करेंगे कि बच्चों की कपड़े में अकसर जब हम सिलाई करते हैं यानि नीचे के तरफ तो अच्छा नहीं लगता है इसल लगता हमें आर्मॉल्स और जो है वार्न की मारकिंग ले लेंगे अब अपने बच्चे के हिसाब के मैजिमेंट से मारकिंग लेंगे नीचेर वेस्लांट की मारकिंग लेंगे के बाद स्लांट वे में हमेशा आर्मोल को कमर के साथ जो है वो मिला देना रहता है उसके बाद हम आर्मोल को और जो हमारी साइट की कमर है उसको कट कर लेंगे नेक के लिए उपर से 1.5 इंच और नीचे से 3 इंच का एक बॉक्स बना लेंगे और यहां पर मैं बना रही हो राउंड नेक इसलिए वहां पर भी हम कर्वशित दे देंगे तो बहुत एजी ली हमारा यह मार्किंग भी हां पर हो गई है और इस हिस्से को भी हम कट कर लेंगे तो बहुत easy अगर आप हमारे method से चलेंगे तो बहुत असानी से ये ready हो जाएगा अस्तर भी same मैने इसी तरीके से cut करने के बद अस्तर को चार तरफ से attach कर लेंगे shoulder को stitch कर लेंगे wrong side रखते हुए दोनों पार्ट को armhole के हिस्से को औरने के हिस्से को hem कर देंगे और इसके साथ हमारा जो उपर का body इसे side stitch करने के बद ready हो जाएगा तो आपने देखा बहुत simple घेरा बहुत simple body को हमने ready कर लिया और इसको बस simply हमें घेरे के waistline और कमर के waistline को एक दूसरे के साथ attach कर लेंगे ये pretty सा dress ready हो जाएगा इसे थोड़ा सा और kiddish और beautiful look भनाने के लिए हमने ये प्यारा सा sequence का patch इस्तेमाल किया I hope आज की वीडियो आपको useful लगी हो पसंद आई हो और अगर पसंद आएगी तो चैनल को subscribe करना ना भूलेगा like share जरूर